संरचना के आधार पर क्रिया के भेद, संयुक्त क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया। तो यहाँ पे हम प्रेरणार्थक क्रिया पढ़ेंगे। जिस क्रिया से यह पता चले कि कर्ता स्वयं काम ना करके किसी दूसरे को काम करने के लिए प्रेरित करता है, उसे प्रेरणार्थक क्रिया कहते हैं। तो उदाहरण लेते हैं, जैसे माँ ने नौकरानी से कपड़े धुलवाए, जमींदार ने मजदूरों से फसल कटवाई। तो इन वाक्यों में कर्ता क्या है? माँ और जमींदार। स्वयं काम ना स्वयं काम ना करके किसी दूसरे को प्रेरित करके काम करवा रहे हैं, अतः धुलवाए और कटवाई क्या है? प्रेरणार्थक क्रियाएं हैं। तो माँ क्या है? करता है, परंतु माँ स्वयं काम ना करके किसी दूसरे से काम कराने के लिए उसको प्रेरित कर रही है, तो ये धुलवाए और कटवाई प्रेरणार्थक क्रियाएं हैं। तो हम इसके अन्य उदाहरण लेते हैं। रोहन श्याम से पत्र लिखवाता है, वह सेवक से सब्जी कटवाता है। तो यहाँ पे लिखवाता और कटवाता क्या है? प्रेरणार्थक क्रियाएं हैं। प्रेरणार्थक क्रिया दो प्रकार की होती है। प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया जब कर्ता स्वयं कार्य में सम्मिलित होता हुआ प्रेरणा देता हो, तब उसे प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया कहते हैं। जैसे पिताजी ने बेटे को दवा दिलाई, मोहन बिल्ली को दूध पिलाता है। तो यहाँ पे दिलाई और पिला पिलाता क्या है? प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया है, क्योंकि इसमें कर्ता जो है काम में सम्मिलित है। तो इसका दूसरा प्रकार द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया, जब कर्ता स्वयं कार्य में सम्मिलित न होकर किसी अन्य को कार्य करने की प्रेरणा देता है कि कोई दूसरा कार्य करे, तब द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया होती है। जैसे माँ नौकरानी से बच्चे को दूध पिलवाती है, तो पिलवाती क्या है? द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया है। डॉक्टर नर्स से रोगी को दवा दिलवाता है, तो यहाँ से पिलवाती और दिलवाता द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया है। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।